हेलो दोस्तों मेरा नाम है कृष्णा गुस्वामी और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागता हमारे गुस्वामी टैक योटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा एक ऐसी अप्लिकेशन के बारे में जिससे कि आप अपने किसी भी वीडियो से यानि किसी भी मूबी हो या कोई भी वीडियो हो उससे उसके ओडियो अलग कर लेंगे या और भी बहुत कुछ मालेगे अगर आपकी ओडियो है तो आप आपकी कोई ओडियो है और आप ओडियो को MP3 से किसी और फॉर्मिट में कम मतलब यानि किसी भी और MP4 या किसी और फॉर्मिट में अगर से करना चाहते आप उसमें भी उसको से कर पाएंगे तो आज इसकी जानकरी के लिए बने रहे में इस वीडियो के साथ मैं आपको सारी डिटेल दूंगा अपने मोबाइल की डिस्पले में तो सकते हैं लेकिन इसमें कई बार हमारे पास क्या होता है कि 5-6 मिनट के लंबे सौंग होते हैं और हम चाहते हैं कि इसको कट करते हैं च्छोटा सा एक क्लिप ले ले तो यहां पर भी हो आपका बहुत ज्यादा फाइदे मन रहता है उसके साथ कहीं वीडियो में अच्छे घा दिखाऊंगा तो चलिए मेरी मोबाइल की स्कीन पर चलते हैं आपको इस्टेब बाइस सारी डिटेमेंट पर समझात देता हूं तो जैसी का आप देख सकते हैं आज चुके अपनी मोबाइल की डिस्पले में तो सबसे पहले यहां से मैं जाऊंगा गूगल प्लेस टूर प तो देखे जैसे आप audio mp3 editor लेकर सर्च करेंगे तो यह सबसे पहले आपके सामने application आजाएगे आप देख सकते हैं तो यह मैंने already निश्टॉल कर लिया है आप इसको अपने phone में निश्टॉल कर लेजी तो मैं इसको open कर लेता हूं तो देखे ओपन करने के बाद यह में से directly कोई permission नहीं मागरा बट आपसे कोई permission माईक आप इसके permission दे दीजिए आप तो इसमें आप देखे यहां पे आपको नीची option दिख रहे होंगे सबसे पहले आपको दिखा रहा है देखे ट्रिम audio फिर आपको लिखा रहा है merge audio फिर आ audio को cut कर सकते है यानिकि उसका size छोटा कर सकते है आगे पीचह से यह उसके लिए और यह merge supply आप को guide को dapple को और रिकॉर्डिंग के थे अगर आप के लिए अगर आप इससे रिकॉर्डिंग करना चाहते ह। अभी आपका वीडियो का उडियो चाहिए justement यहाप कमेशी निया भी उचले का殺 और उपर से कर देता हूं नेश तो यहां पर देखिए यहां पर copy to MP3 तो यह MP3 मैंने करते हैं यह OK कर देख सकते हैं जैसे मैंने इसको तो यहां पर बहुती स्पीट से हमारा काम हो रहा है यह पहले वीडियो में था अब audio में convert हो गया है यानि कि मुझे इसका audio अलग हो चुका है वीडियो से तो मैं इसको अभी अपने फोन के file manager में जाके आपको दिखा दूँगा कि audio कहां पर save हुआ होगा तो देखिए यह भी वीडियो 2 audio का इस audio से नाम हो गए देखिए और इस टूरेज तो मैं एक बार इस audio को आपको इस टूरेज में जाके दिखा देता हूं तो जैसे यह रही मेरी file manager यह रहा है storage यहांसे मैं यह रहा audio to extract cutter यह रहा देखिए वीडियो 2 तो यहाप आप देख स आप मेरे audio आज चुके हैं तो यह पहले का भी है मेरा और यह उस वीडियो का जो audio था वह बिदम अलग हो चुका आप सुन सकते हैं इस बारे तो यह मेरी पहले की वाले जो अभी वाला है मैं आपको सुना देता हूं तो जैसे कि आपने देखाivan है यह वही है सुनता है कि अप अभी तो यह तो जैसे आपने देखाए जैसे कि बास करता हूं तो जैसे कि आपने देखा उम्मीद करता हूं राजा करता हूं कि आपको पूरी वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो तो फ्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो करते हैं अगर कोई भी सवाल जबाब हो तो आप मुझे नीचे कॉमें बता देजिए मैं आप सभी की सब्सक्राइब करें बात दूंगा तो फिर इस वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइब यह हिन